So Hello Everyone and Welcome Back to the Channel दोसो आज की इस वीडियो में मैं आपको 5 कमपनी की तरफ से हाइरिंग बताने वाला हूँ तो दोसो कल की वीडियो में मैंने अल्रेटी कमपनी की हाइरिंग बता रखिये तो लेना हूँ वो के जिबनाई की तरफ से हाइरिंग हो रही है और Intensive Opportunity निकली है तो जाके जरूर एपलाई करेगा इन सारी कमपनीज में तो आज की इस वीडियो में दोसो 5 कमपनीज की तरफ से हाइरिंग है और उससे पहले दोसो और अगर अभी तक आपने टेलिग्राम चैनल जोइन नहीं किया तो चले दोसो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे Honeywell की तरफ से दोसो Software Engineer One Role पे हाइरिंग निकली है और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोसो इसमें Responsibilities की बात करें तो यहाँ पे Bachelor Degree from an Accredit Institute in a Technical Discipline such as the Science, Technology, Engineering और Mathematics से ब्लॉग करते हैं तो आप जाकर के Apply कर सकते हैं तो इसमें यहाँ पे दोसो Freshers जो है eligible है और यहाँ पे Bangalore आपको देख रहा होगा location है जहां के लिए job निकली है और requirement and design software, architecture and coding, integration, certification, test तो यह सारे responsibilities आप जाकर के देख लीजेगा और apply now पे click करके apply पे click कर लीजेगा तो यह दोसो company के hiring है और second company की hiring बात करें तो दोसो यहाँ पे LinkedIn में software, engineer role पे phone पे यहाँ पे hire कर रहे है और year of experience की बात करें तो दोसो 4 to 8 year of experience होना चाहिए ठीक है, of knowledge of operating system, current technologies है और यहाँ पे आप Golang, Rust, Python, working experience of C++ is a good to have ठीक है और दोसो package बहुत अच्छा देखने को मिलेगा तो अगर आप interested है तो यह phone पे पे जाके apply कर लीजेगा थर्ड company की तरफ दोसो यह hiring है Amazon की तरफ से तो software development engineer role पे hire कर रही है ठीक है और Amazon, Bangalore, Karnatka, India और अगर दोसों यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे लोकेशन कहाँ आप है तो बैंगलोर, कarnatka और इंडिये यहाँ पे आपको location पे hire कर रहे हैं और थ्री प्लस यहर आफ नॉन इंटेंशिप professional software development experience हो और टू प्लस यहर आफ नॉन इंटेंशिप design of architecture, design pattern reliability of new and existing system experience पे यहाँ पे आपको रूल मिलना है चीक है तो अगर आप interested है यह फिर आपके पास इतना experience है तो दोसों जा करके इस Amazon company में apply कर लिजेगा उसके बाद दोसों यहाँ पे जो चौथी अपनी है वो fidelity investment है और इसमें दोसों अगर हम लोग बात करें तो year of experience पे तो टू से लेके 5 year of experience supporting highly distributed multi-tiered system at scale तो head on experience with public cloud environment जैसे AWS वगएर आपने कर रखा है तो दोसों यहाँ पे apply कर सकते हैं और इसमें दोसों यहाँ यहाँ पे SQL Java Spring Boot है और familiarity with ITL process like incident और change management है तो आप यहाँ पे जा करके apply कर लीजेगा link description में दे दूँगा ठीक है अब दोसों जो last company की hiring है वो setrix की तरफ से software engineer role पे hire कर रही है और software engineer में दोसों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो you have at least two to four year of software development experience with one or more object oriented language preferably in .net C sharp और python पे है तो आप जा करके apply कर सकते हैं और you have a proficient in one or more large public provided as your preferred AWS और GCP और इन लार्ज स्किल पास और सास और एनी प्लेटफर्म ठेक है तो दोसों यह काफी जदा जो hiring मैंने बताई है वो आपके लिए experience hiring है और यहाँ पे एक fresher भी hiring है तो जा करके अगर आप interested है तो जरूर apply करेगा और दोसों freshers की भी hiring की वीडियो और चैनल पर अप्लोड भी है और और भी दोसों यहाँ पे मैं freshers के लिए job opportunities लेके आतर होंगा तो दोसों वीड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा ठीक है और दोसों मिलते हैं नेक्ट वीडियो में और आप दोसों टेलीग्राम चैनल भी जरूर जोइन कर लीजेगा